Hello students, today we are going to learn Venn diagram and some operations on sets. इस टॉपिक को इजी बनाने के लिए मैं कुछ एनिमेशंस यूज़ करूँगी venn diagram को एक्सप्लेन करने के लिए, ताकि ये टॉपिक आपको पढ़ने में मज़ा भी आए और आपको अच्छे से समझ भी आ जाए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे venn diagram है क्या, ठीक है। तो venn diagram क्या है? It's a diagram which is used to represent a relationship between sets. तो ये venn diagram क्या है? ये ऐसी डायग्राम है जिसको हम यूज़ करते हैं सेट्स के बीच में क्या रिलेशन है उसको समझने के लिए, ठीक है। जो भी आपको सेट्स दिए हुए हैं उनमें क्या रिलेशन है, आ-, आप डायग्राम की हेल्प से भी समझ सकते हैं, ठीक है। These diagrams consist of rectangles and circles. और ये जो venn diagram है इसमें क्या होता है, इसमें रेक्टेंगल्स भी होते हैं और सर्कल्स भी होते हैं। अब हम देखेंगे ये रेक्टेंगल्स किसके लिए यूज़ करने हैं और सर्कल्स किसके लिए यूज़ करने हैं। तो आपके जो रेक्टेंगल्स हैं वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं? वो यूनिवर्सल सेट को रिप्रेजेंट करते हैं and circles represent its subsets. तो जो सर्कल्स हैं वो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? यूनिवर्सल सेट के सबसेट्स, ठीक है। तो रेक्टेंगल को यूज़ करना है यूनिवर्सल सेट के लिए और सर्कल्स को यूज़ करना है सेट्स के लिए, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। If U is equal to one two three ten, U क्या है आपका? यूनिवर्सल सेट है। अभी मैंने बताया कि यूनिवर्सल सेट को आप रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करेंगे, तो venn diagram में इस यूनिवर्सल सेट को लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे? देखिए ये आपके पास एक रेक्टेंगल आ गया, इसके अंदर वन टू थ्री से लेके टेन तक सभी नंबर्स हैं, ठीक है। तो ये जो रेक्टेंगल है ये आपका यूनिवर्सल सेट शो कर रहा है, ठीक है। चलिए अब अगर आपके पास एक सेट ए है जिसका एलिमेंट्स हैं two four six eight ten, A के अंदर two four six eight ten, अ, एलिमेंट्स हैं, तो आप उसको venn diagram में किससे शो करेंगे? सर्कल से शो करेंगे। तो आपका सर्कल अगर आ गया इसके अंदर, इस सर्कल के अंदर आप देखेंगे आपके पास क्या है, सभी एलिमेंट्स आ गए टू फोर सिक्स एट टेन यहाँ पर थे, और इस सर्कल के अंदर भी सभी एलिमेंट्स आ गए टू फोर सिक्स एट टेन, ठीक है। चलिए एक और सेट लेते हैं बी, जिसके एलिमेंट्स हैं फोर सिक्स। तो ये एक और सेट है जिसके एलिमेंट्स फोर सिक्स हैं, और अगर मुझे इसको venn diagram में शो करना होगा तो हमारे पास सेट बी क्या आ जाएगा, फोर सिक्स। एक और सर्कल ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, एक और सर्कल ड्रॉ किया बी, तो जिसके अंदर एलिमेंट्स कौन से आ गए, फोर सिक्स, ठीक है। तो ये जो तीन आपको सेट दिए हुए थे, एक यूनिवर्सल सेट दिया हुआ था, एक सेट ए दिया हुआ था, सेट बी दिया हुआ था, इन सबको हमने venn diagram की हेल्प से रिप्रेजेंट करना हुआ तो हम इस तरह से इसकी venn diagram बनाएंगे, ठीक है। समझ में आ गया venn diagram क्या है? रेक्टेंगल जो है वो यूनिवर्सल सेट है और जो सर्कल्स हैं वो इसके सबसेट्स हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट करते हैं।
union of sets. अब operations on sets में आपके पास यूनियन, इंटरसेक्शन, डिफरेंस ये सभी आ जाएंगे, ठीक है। ये सभी क्या हैं, operations on sets है, ठीक। तो union of sets होता क्या है, चलिए इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Let A and B be two sets. अगर ए और बी आपके पास कोई दो सेट्स हैं तो union of A and B में आपके आपने क्या लिखना है, all the elements of A, A के सभी elements and all the elements of B, B के भी सभी एलिमेंट्स लिखने हैं, और जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे ए और बी में उनको एक बार लिखना है, ठीक है, बीइंग टेकन एट वंस, ठीक है। तो ए के सभी एलिमेंट्स लिखने हैं, बी के सभी एलिमेंट्स लिखने हैं, और जो दोनों सेट्स में कॉमन होंगे उन एलिमेंट्स को सिर्फ एक बार लिखने हैं, तो वो आपका क्या बन जाएगा, यूनियन ऑफ टू सेट्स बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है the symbol U is used to denote the union, ठीक है। अगर दो सेट्स के बीच में ये वाला सिंबल होगा यू का, that means अगर ए और बी के बीच में यू लिखा होगा, that means वो क्या बन जाएगा, यूनियन बन जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद है symbolically we write union of A and B. अब अगर हमें लिखना होगा यूनियन ए एंड बी को तो हम कैसे लिखेंगे, ए और बीच में ये सिंबल डाल देंगे यू का, तो ये क्या बन जाएगा, ए यूनियन बी। हम इसको कैसे रीड करेंगे, we read it as A union B, ठीक है। चलिए यूजिंग सेट बिल्डर नोटेशन, ठीक है। अब सेट, अब ये वाली जो ऊपर डेफिनेशन दी हुई है, अगर मुझे इसको सेट बिल्डर नोटेशन में लिखना होगा तो हम उसको कैसे लिखेंगे, we can also write A union B as A union B is equal to x such that x belongs to A और x belongs to B, ठीक है। तो ये सेट बिल्डर नोटेशन बन गई इस डेफिनेशन की, ठीक है। अगर आपको ए यूनियन बी लिखना है तो आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब इसकी venn diagram देखते हैं। ए यूनियन बी अगर आपके पास सेट है तो उसकी venn diagram कैसे बनाएंगे। चलिए आपके पास एक यूनिवर्सल सेट आ गया जिसको हम रेक्टेंगल से डिनोट करते हैं। This rectangle represent universal set, ठीक है। अब एक सेट आपके पास आ गया ए, एक और सेट आपके पास आ गया बी। तो अभी मैंने आपको बताया ए यूनियन बी क्या है, सेट ए के सभी एलिमेंट, सेट बी के सभी एलिमेंट्स और ए और ए और बी में जो भी कॉमन एरिया, ये जो कॉमन एरिया दिख रहा है ये ये भी ए यूनियन बी में आएगा। तो ये पूरा का पूरा कलर्ड पोर्शन जो है ये क्या आ जाएगा आपके पास, ए यूनियन बी, ठीक है। तो ये कलर्ड पोर्शन जो कलर्ड सर्कल्स दिख रहे हैं आपको, ये पूरा का पूरा ए यूनियन बी आएगा, ठीक। तो चलिए अब एक एग्जाम्पल लेते हैं जिसकी हेल्प से हम समझेंगे दो सेट्स की यूनियन कैसे निकालनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर ए आपके पास दिया हुआ four five six seven, B दिया हुआ वन टू थ्री फोर, आपको ए यूनियन बी निकालना है। तो अभी मैंने आपको बताया ए यूनियन बी में क्या करना है, ए के सभी एलिमेंट्स लिखने हैं, बी के सभी एलिमेंट्स लिखने हैं, और जो इन दोनों में कॉमन होंगे वो एलिमेंट्स को एक बार लिखना है, ठीक है। तो आपका ए यूनियन बी क्या बन जाएगा, आपने क्या किया, बी में वन टू, बी में वन टू थ्री फोर दिख रहा है, हमने ए यूनियन बी में बी के सारे एलिमेंट्स लिख दिए। अब ए के एलिमेंट्स है फोर फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, फोर इधर भी है और फोर इधर भी है, ठीक है, तो दोनों सेट्स में फोर है, तो दैट मीन्स ये कॉमन हुआ। तो कॉमन एलिमेंट को हमने एक बार लिखा। अब हमने सेट ए के एलिमेंट्स लिखने हैं, फोर हम पहले ही लिख चुके हैं, तो बाकी एलिमेंट्स कौन से बचे, फाइव सिक्स एंड सेवन, जो हमने यहाँ पे लिख दिया फाइव सिक्स सेवन। तो ये क्या बन गया, ए यूनियन बी। चलिए एक और एग्जाम्पल लिखते हैं। अगर ए आपके पास सेवन एट नाइन है और बी आपके पास एम्प्टी सेट है, बी में कुछ नहीं है, तो ए यूनियन बी लिखना होगा तो क्या करेंगे, आपके पास ए यूनियन बी में क्या आएगा, ए के सभी एलिमेंट्स, ठीक है, जो आपने यहाँ पे लिख दिया सेवन एट नाइन, और बी के सभी एलिमेंट्स, बी में तो कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा बी के एलिमेंट्स, ठीक है, तो आपके पास ए यूनियन बी क्या बन जाएगा, सेवन एट नाइन, ठीक। चलिए तो अभी इंटरसेक्शन करते हैं। Intersection of sets, intersection of sets की डेफिनेशन क्या है? The intersection of two sets A and B is the set of all those elements which belongs to both A and B. तो इंटरसेक्शन में हम क्या करेंगे, वो सभी एलिमेंट्स लिखने हैं जो दोनों में होंगे, ए और बी दोनों में जो एलिमेंट होंगे, दैट मीन्स ए और बी दोनों में जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे वो वो क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन हो जाएगी किसकी, सेट ए और सेट बी की इंटरसेक्शन हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए इंटरसेक्शन का सिंबल क्या है, इंटरसेक्शन का सिंबल है हमारे पास ये, ठीक है, यू को उल्टा करके लिख देंगे, this is the symbol for intersection. अब सिंबॉलिकली इसको लिखना होगा ए और बी का इंटरसेक्शन, तो हम कैसे लिखते हैं, इस तरह से, ए और बी में ये उल्टा यू अगर आप डाल देंगे so this will become A intersection B, ठीक है। अब आपको इसको रीड कैसे करेंगे, A intersection B, so we read it as A intersection B. इस इसको अगर हमने पढ़ना होगा हम कैसे पढ़ेंगे, ए इंटरसेक्शन बी, ठीक। चलिए, जैसे हमने यूनियन में सेट बिल्डर नोटेशन देखी थी, उसी तरह से हम इंटरसेक्शन में भी सेट बिल्डर नोटेशन देखेंगे कि इंटरसेक्शन को सेट बिल्डर नोटेशन में कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो इंटरसेक्शन को अगर सेट बिल्डर नोटेशन में लिखना हुआ तो हम लिखेंगे A intersection B is equal to X such that X belongs to A and X belongs to B. Union में यहाँ क्या आया था, और x belongs to A और x belongs to B. अब इंटरसेक्शन में आपके पास क्या आ रहा है, x belongs to A and x belongs to B, मतलब वो एलिमेंट्स जो ए में भी हैं और बी में भी हैं। ए में और बी में दोनों में हैं, वो एलिमेंट किसमें आएंगे? इंटरसेक्शन में आएंगे। चलिए तो अब venn diagram देखते हैं। इंटरसेक्शन ऑफ टू सेट्स की venn diagram बनानी होगी तो हम कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले आप एक रेक्टेंगल लेंगे जो रिप्रेजेंट करता होगा यूनिवर्सल सेट को। अब उसके अंदर सेट ए लेना है आपने। Suppose this is your set A जिसको हम सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे, and suppose this is your set B, ठीक है। अब ए और बी की इंटरसेक्शन में हमने क्या बोला था कि जो एलिमेंट ए और बी में कॉमन होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एलिमेंट्स तो है नहीं, हमने वो एरिया देखना है कि सर्कल का वो कौन सा पार्ट है जो ए और बी में कॉमन है, ठीक है। तो ए और बी में कॉमन आपको कौन सा पार्ट दिख रहा है? ये पार्ट दिख रहा है ना कॉमन, जो ए में भी है और बी में भी है, समझ में आ रहा है। और ए और बी में कॉमन पार्ट ये वाला होगा। तो अब आपको venn diagram में ए इंटरसेक्शन बी लिखना होगा, तो वो क्या आ जाएगा आपके पास? ये वाला पार्ट। अगर आपने इसको शेड कर दिया इस पार्ट को, तो that means ये वाली जो venn diagram है वो किस, किसको रिप्रेजेंट कर रही है? ए इंटरसेक्शन बी को। तो ये आपका ए इंटरसेक्शन बी बन गया। क्लियर है? चलिए तो कुछ एग्जाम्पल्स के साथ हम लोग समझते हैं इंटरसेक्शन कैसे निकालना है। कोई दो सेट दिए होंगे, इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे। आपके पास एग्जाम्पल है, अगर ए दिया हुआ है फोर फाइव सिक्स सेवन, बी दिया हुआ है वन टू थ्री फोर। अभी हमने पढ़ा इंटरसेक्शन में क्या करना है, जो एलिमेंट्स कॉमन होंगे वो लिखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास फोर आपको दिख रहा है, दोनों सेट्स में ए और बी में कॉमन है, तो सिर्फ कॉमन वाले एलिमेंट लिखने हैं। यूनियन में हम ए के सारे एलिमेंट लिखते थे और बी के सारे एलिमेंट लिखते थे, ठीक है। लेकिन इंटरसेक्शन में आपने सिर्फ कॉमन एलिमेंट लिखने हैं। तो यहाँ पर फोर दोनों में कॉमन दिख रहा है, तो that means A intersection B आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? फोर, ठीक। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ए दिया हुआ है सेवन एट नाइन, बी दिया हुआ है एम्प्टी सेट, ठीक है। अब ए में सेवन एट नाइन एलिमेंट्स हैं, बी में कुछ भी एलिमेंट नहीं है। अब अगर हमें इंटरसेक्शन निकालनी होगी तो that means इन दोनों सेट्स में हमने कॉमन एलिमेंट देखना है जो दोनों में सेम होगा। तो दोनों में सेम तो हमें कोई एलिमेंट दिख ही नहीं रहा है, तो that means इसकी इंटरसेक्शन में कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा। तो इसकी इंटरसेक्शन क्या बन जाएगी? एम्प्टी सेट बन जाएगी, ठीक है। तो इसकी इंटरसेक्शन में क्या आ जाएगा आपके पास? एम्प्टी सेट, ठीक, कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा। तो अब स्टार्ट करते हैं difference of sets. कोई दो सेट्स का डिफरेंस क्या होता है, ठीक। चलिए इसकी डेफिनेशन देखते हैं। The difference of set A in this order is the set of elements which belongs to A but not to B. तो इस डेफिनेशन का मतलब क्या है? ए और बी का अगर आपको डिफरेंस निकालना है तो आप क्या करोगे, ए माइनस बी, ए और बी के डिफरेंस वाले सेट में आप सिर्फ वही एलिमेंट लिखोगे जो ए में है, ठीक है। जो बी के एलिमेंट्स होंगे उनको आपने नहीं लिखना है, ठीक है। सिर्फ ए के एलिमेंट्स लिखने हैं और बी के एलिमेंट्स को नहीं लिखना है, ठीक। तो आपको अगर इसको सिंबॉलिकली लिखना होगा तो आप कैसे लिखेंगे? Symbolically we write it as A minus B. और हम इसको रीड कैसे करेंगे?
ए माइनस बी, ठीक है। अब जैसे हमने सेट बिल्डर नोटेशन पिछले वाले सेट्स की की, इसकी भी सेट बिल्डर नोटेशन है। देखिए इसको सेट बिल्डर नोटेशन में कैसे लिखना है। इसको हम लिखेंगे A minus B is equal to x such that x belongs to A and x does not belongs to B. चलिए तो difference of sets की venn diagram कैसी होगी, चलिए वो देखते हैं। Suppose this is your universal set, this is one set and this is another set. Let this set be A and this set be B. अब अगर आपको A minus B लिखना है, ठीक है, इस venn diagram में A minus B represent करना है, तो आप क्या करेंगे, आपका difference of sets क्या है, which belongs to A but not belongs to B। तो आपको A का वो पोर्शन लिखना है जो B में नहीं होगा। B पूरा का पूरा A में से माइनस कर देना आपने, ठीक है, A में से B पूरा का पूरा माइनस करेंगे तो आपके पास कौन सा पोर्शन बचेगा, ये सारा, ठीक है ना। तो ये सारा आपके पास क्या आ गया, ये कौन सा पोर्शन आ गया, A माइनस बी, ठीक है। तो आपने क्या किया, A में से B को बाहर कर दिया, तो ये जो शेडेड पोर्शन दिख रहा है आपको, this will be A minus B. तो venn diagram में अगर आपको इस तरह से एक पोर्शन शेड किया हुआ दिख रहा है तो आपसे पूछा जाए बताइए ये कौन सा कौन सा पोर्शन है, ये को, ये कौन सा सेट बन रहा है, तो आप लिखोगे ये difference of sets सेट बन रहा है, this portion is A minus B, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट हम एग्जाम्पल्स की हेल्प से difference of sets निकालना सीखते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, A is equal to four five six seven and B is equal to one two three four. अब A माइनस बी क्या है, A के एलिमेंट्स लिखने हैं लेकिन B के एलिमेंट्स नहीं लिखने हैं। तो आपने क्या करना है, A में से जो भी B का एलिमेंट होगा उसको बाहर कर देना है, ठीक है। अब B का एलिमेंट जो A में है वो क्या दिख रहा है, फोर, ठीक है। B का एलिमेंट एक है फोर जो A में आ रहा है, तो आपने A में से इस B के एलिमेंट को बाहर कर देना है, ठीक है। तो आपके पास क्या बन जाएगा, A माइनस बी। तो A माइनस बी में कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, फाइव सिक्स सेवन। तो आपका A माइनस बी बन जाएगा फाइव सिक्स सेवन। समझ में आ गया, A में से B के एलिमेंट्स को बाहर निकालना है, that will become the difference of sets, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। A दिया हुआ है सेवन एट नाइन, B दिया हुआ है एट नाइन टेन इलेवन। अब अपने ध्यान से A को, अब अगर आपको A माइनस बी निकालना है, that means A में से जो भी B का एलिमेंट होगा उसको बाहर कर देना है। तो B के एलिमेंट्स एट नाइन हैं जो A के अंदर हैं, तो आपने इनको माइनस करना है, A में से B के एलिमेंट्स को बाहर करना है। तो A में से अगर आप B के एलिमेंट्स बाहर करोगे तो आपके पास एलिमेंट एक कौन सा बच गया, सेवन, ठीक है। तो आपका A माइनस बी क्या आ जाएगा, सेवन, ठीक है।
समझ में आ गया? अब करते हैं disjoint sets. अब disjoint sets कौन से होते हैं, ठीक है, उसकी डेफिनेशन क्या है। Two sets A and B are said to be disjoint. दो सेट्स अगर हमारे पास हैं, हम उनको डिसजॉइंट कब बोलेंगे? If A intersection B is equal to phi. अगर आप उन दोनों सेट्स की इंटरसेक्शन निकालो और उस इंटरसेक्शन में कोई भी एलिमेंट ना आए तो आप बोलोगे हाँ वो दोनों सेट डिसजॉइंट हैं, ठीक है। तो डिसजॉइंट होने के लिए इंटरसेक्शन फाई होना चाहिए, दैट मीन्स इंटरसेक्शन में कोई भी एलिमेंट नहीं आना चाहिए, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। ए दिया हुआ है four five six seven, B दिया हुआ है वन टू थ्री फोर। अगर आपको कोई पूछे कि चेक करो कि क्या ये दोनों सेट्स डिसजॉइंट हैं, तो आप चेक करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इंटरसेक्शन निकालेंगे, ठीक है। ए इंटरसेक्शन बी, ठीक, इंटरसेक्शन निकालना है मतलब आपने इन दोनों इन दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे वो लिखने हैं। आपको कुछ कॉमन एलिमेंट दिख रहा है इन दोनों सेट्स में? हाँ दिख रहा है, एक फोर है जो दोनों सेट्स में कॉमन है, तो इन दोनों की इंटरसेक्शन क्या हो जाएगी, फोर, ठीक है। तो इंटरसेक्शन आ जाएगी आपके पास, ए इंटरसेक्शन बी आ गया फोर। लेकिन इनको डिसजॉइंट होने के लिए ए इंटरसेक्शन बी में कोई भी एलिमेंट नहीं आना चाहिए। अभी हमने पढ़ा ए इंटरसेक्शन बी फाइव होना चाहिए, तभी दो सेट्स डिसजॉइंट होंगे। लेकिन यहाँ तो इंटरसेक्शन में एक एलिमेंट आ रहा है, ये एम्प्टी सेट बन नहीं रहा, तो इसका मतलब ये दोनों सेट्स ए और बी डिसजॉइंट नहीं हैं, ठीक है। तो ये दोनों क्या हैं, डिसजॉइंट नहीं हैं। सो ए इंटरसेक्शन बी आपके पास नॉट इक्वल टू फाइव आया, तो therefore A and B are not disjoint. चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं। A is equal to six seven eight, B is equal to one two three four. अब आप सोचिए A intersection B, that means A और बी में कॉमन एलिमेंट दिख रहा है, कोई कॉमन एलिमेंट नहीं दिख रहा ना, ए और बी में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, तो इनकी इंटरसेक्शन में कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा, तो इनकी इंटरसेक्शन क्या बन जाएगी, फाइव बन जाएगी, ठीक है। तो इनकी इंटरसेक्शन क्या आ जाएगी, फाइव। अब इंटरसेक्शन फाइव आ गई है, ठीक है, इंटरसेक्शन फाइव आ गई है, तो इंटरसेक्शन फाइव होगी तो कौन सा सेट बन जाएगा, disjoint सेट बन, बन जाएगा, बन जाएंगे, ठीक है। दैट मीन्स ये दोनों सेट्स क्या हो जाएंगे, डिसजॉइंट हो जाएंगे, ठीक है। तो therefore A and B are disjoint. तो आपको चेक करना था, यहाँ पर नॉट डिसजॉइंट आए ये दोनों सेट और ये दोनों सेट्स डिसजॉइंट आए, ठीक है। होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो आप मेरे वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले वीडियो में हम एक्सरसाइज 1.4 करेंगे, that is based on the knowledge of operations on sets, ठीक है। Thank you, have a nice day.